Hello everyone, welcome to UP online coaching. UP online coaching के इस वीडियो में आज हम करेंगे इम्पॉर्टेंट ब्रांड्स एंड कंपनीज और उनके फाउंडर, अर्थात दुनिया के प्रसिद्ध ब्रांड और कंपनियां और उनके संस्थापक कौन थे, और भारत के प्रसिद्ध ब्रांड और कंपनियों को भी इसी वीडियो में ही हम पढ़ेंगे और उनके संस्थापक कौन-कौन से थे। तो आज, आज का वीडियो देखने के बाद आप डिस्क्रिमिनेट कर पाओगे कि कौन सी कंपनी भारत की है, कौन सी कंपनी विदेश की है। और महत्वपूर्ण यह भी होता है, संस्थापक तो दोस्तों एग्जाम में पूछते ही हैं, संस्थापक के साथ-साथ जो दुनिया की बेहतरीन कंपनियां हैं उनके बारे में ये भी पूछ लेते हैं कि वो किस कंट्री की है, अर्थात किस देश की हैं। तो विलंब न करते हुए, अब जैसे आपने देखा होगा फेसबुक के संस्थापक का नाम एग्जाम में पूछ लेता है, याहू के संस्थापक का नाम पूछ लेता है एग्जाम में, इंस्टाग्राम के संस्थापक का नाम बताइए या ट्विटर के संस्थापक का नाम बताइए। ऐसे ऐसे बहुत सारी कंपनियां हैं। जायरा के संस्थापक का नाम बताइए, ऊबर के संस्थापक का नाम बताइए, ओला के संस्था संस्थापक का नाम बताइए, गूगल के संस्थापक का नाम बताइए, एप्पल के संस्थापक का नाम बताइए, अमेजन के संस्थापक का नाम बताइए, माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक कौन थे, नेटफ्लिक्स के संस्थापक कौन थे, मीडियम के संस्थापक कौन थे, टेलीग्राम के संस्थापक कौन थे। ये सब एग्जाम का आजकल क्वेश्चन बन चुका है। तो दोस्तों सबसे पहले देखते हैं दुनिया के प्रसिद्ध ब्रांड और, और कंपनी और उनके संस्थापक। उसके बाद हम देखेंगे भारत के प्रसिद्ध ब्रांड और कंपनी और उनके संस्थापक। तो वो सबसे पहली कंपनी का नाम है वालमार्ट। यह एक रिटेल कंपनी है दोस्तों। अब ये ऑनलाइन रिटेल में भी आ गए हैं, ई कॉमर्स में भी आ गए हैं, क्योंकि फ्लिपकार्ट को इन्होंने खरीद लिया है। किसको? वालमार्ट ने फ्लिपकार्ट का भी अधिग्रहण किया है, कुछ हद तक इसे भी खरीद लिया है। इसके संस्थापक थे सैम वाल्टन। वालमार्ट के संस्थापक थे सैम वाल्टन। यह एक रिटेल अर्थात खुदरा कंपनी है दोस्तों, यह एक खुदरा कंपनी है और फ्लिपकार्ट के जरिए ये ऑनलाइन रिटेल में भी आ गए हैं, क्योंकि फ्लिपकार्ट का इन्होंने अधिग्रहण कर लिया है। पूरी दुनिया में वालमार्ट के रिटेल स्टोर मौजूद हैं। तो इसके संस्थापक महत्वपूर्ण है सैम वाल्टन। ये कंपनी कहाँ की है? यूएसए की। दो चीज़ें आपको दिमाग में बैठाना है, कंपनी किस देश की है और उसके संस्थापक कौन थे। संस्थापक कौन थे, हो सकता है अभी जीवित हों तो संस्थापक कौन है। दो चीज़ें आपको दिमाग में बैठानी है। यह वालमार्ट अमेरिका की कंपनी है। अगली कंपनी है दोस्तों नेस्ले, फूड कंपनी है यह नेस्ले। इसके फाउंडर कौन थे? तो इसके फाउंडर थे हेनरी नेस्ले। इन्हीं के नाम पर इस कंपनी का नाम पड़ा नेस्ले। नेस्ले एक डेयरी कंपनी है। कहाँ, किस देश की है? स्विट्जरलैंड की है। हेडक्वार्टर कहाँ है ये आपसे एग्जाम में नहीं पूछेंगे, वो पूछेंगे किस देश की कंपनी है, तो स्विट्जरलैंड की कंपनी है। नेस्ले दुनिया की बेस्ट डेयरी मानी जाती है।
बढ़ते हैं अगली कंपनी की तरफ। अगली कंपनी है ऊबर। ऊबर ट्रांसपोर्ट कंपनी है, यानी परिवहन कंपनी है। मुख्यालय कहाँ पर है ये जरूरी नहीं है, बस आप इतना जानिए ये अमेरिका की कंपनी है। आपके एग्जाम के लिए इतना बहुत है। अमेरिका की कंपनी है। इसके, इसका, इसकी स्थापना दो लोगों ने की थी, गैरेट कैम्प और ट्रेविस क्लानिक। ट्रेविस क्लानिक, दो लोगों ने मिलकर इसकी स्थापना की थी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? अगला है क्रिश्चियन डायर। यह एक फैशन कंपनी है। क्रिश्चियन डायर एक फैशन कंपनी है। इसके बारे में केवल इतना जान लीजिए कि यह कंपनी कहाँ की है, तो यह कंपनी फ्रांस की है। इसके संस्थापक कौन थे, आप विश्वास कीजिए एग्जाम में आपसे नहीं पूछेगा। अगली कंपनी है दोस्तों Louis Vuitton. Louis Vuitton, Louis Vuitton ये, यह भी एक प्रकार की फैशन कंपनी है और कहाँ की कंपनी है? फ्रांस की कंपनी है। इसकी स्था-, स्थापना अर्थात इसके संस्थापक बर्नार्ड, बर्नार्ड अर्नाल्ट हैं। तीन चार लोगों ने इसकी स्थापना की थी। और एक बात और ध्यान देखिए, इसकी कंपनी का नाम है लुइस विटन, लेकिन इसकी पेरेंट कंपनी है Moet Hennessy Louis Vuitton. Parent Hennessy, Moet Hennessy Louis Vuitton इसकी पेरेंट कंपनी। पेरेंट कंपनी मतलब अभिभावक कंपनी है, उसके अंतर्गत लुइस विटन आती है। बर्नार्ड अर्नाल्ड, बर्नार्ड अर्नाल्ड यूरोप के सबसे अमीर व्यक्ति हैं। बर्नार्ड अर्नाल्ड यूरोप के सबसे अमीर व्यक्ति हैं। अगली कंपनी है, यह भी फैशन की कंपनी है। कंपनी का नाम है जायरा। जायरा एक फैशन कंपनी है, कहाँ की है? स्पेन की। इसके फाउंडर कौन थे? इसके फाउंडर थे अमानसियो ओर्टेगा। अमानसियो ओर्टेगा। बस आपको दोस्तों फाउंडर और कंपनी किस देश की है ये जानना है। भारत की कंपनियों के बारे में मैंने उनका कलेक्शन अलग से कर लिया है, लेकिन यहाँ पर केवल आपको किस देश की कंपनी है, फाउंडर कौन थे, यही इतना इंपॉर्टेंट है। अगली कंपनी है दोस्तों सीमेंस। सीमेंस कैसी कंपनी है? ऑटोमेशन कंपनी है, अर्थात स्वचालन कंपनी है, जर्मनी की कंपनी है। किस देश की कंपनी है ये? जर्मनी की। अगली कंपनी है आईबीएम, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मशीन, इंग्लिश में बोलते हैं इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। टेक्नोलॉजी और कंसल्टेंसी बोल लीजिए आप, परामर्श कह सकते हैं हिंदी में। यूनाइटेड नेशन अर्थात अमेरिका की कंपनी है। इसके फाउंडर थे थॉमस वाटसन। थॉमस वाटसन बहुत बड़ी कंपनी है। इसके फाउंडर एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं कि आईबीएम के संस्थापक का नाम बताइए, तो थॉमस वाटसन इस कंपनी के संस्थापक थे। कहाँ की कंपनी है? अमेरिका की। अगली कंपनी है दोस्तों एरिक्सन। एरिक्सन कहाँ की कंपनी है? स्वीडन की कंपनी है। एरिक्सन गाड़ियों की कंपनी है। एक बात और ध्यान रखिए, वोल्वो भी स्वीडन की ही कंपनी है। एरिक्सन स्वीडन की कंपनी है, वोल्वो भी स्वीडन की ही कंपनी है। अगली कंपनी है दोस्तों एलजी कार्प। एलजी कार्प कैसी कंपनी है? बहुराष्ट्रीय बहुराष्ट्रीय संगुटिका है। कहाँ की कंपनी है? ये साउथ कोरिया की कंपनी है, अर्थात दक्षिण कोरिया की। सैमसंग कंपनी भी दक्षिण कोरिया की ही है। सैमसंग का फोन आप यूज करते होंगे, एलजी का लैपटॉप आता है, आपने देखा होगा। तो सैमसंग और एलजी दोनों दक्षिण कोरिया की कंपनी है। अगली कंपनी है लोरियल। लोरियल कॉस्मेटिक की कंपनी है, अर्थात कॉस्मेटिक का मतलब आप जानते होंगे सौंदर्य प्रसाधन सामग्री की कंपनी है। इसकी स्थापना किसने की थी? फ्रांस की कंपनी है दोस्तों ये। इसकी स्थापना की थी, यानी इसके संस्थापक हैं यूजेन सूलर। यूजेन सूलर इसके संस्थापक हैं। बढ़ते हैं अगली कंपनी पे। अगली कंपनी है eBay Inc, commerce e commerce की कंपनी है ईबे इंक, अमेरिका की कंपनी है। किसके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, अर्थात संस्थापक कौन थे ईबे इंक की? तो पियरे मुराद ओमिदयार, पियरे मुराद ओमिदयार इसके संस्थापक का नाम है। डेल, डेल का लैपटॉप आपने देखा होगा, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी की कंपनी है डेल। माइकल डेल इसके संस्थापक हैं, अमेरिका की कंपनी है। माइकल डेल के नाम पर ही इस कंपनी का नाम पड़ा है डेल। अगली कंपनी है दोस्तों हेवलेट पैकार्ड। कहाँ की कंपनी है? अमेरिका की कंपनी है। हेवलेट पैकार्ड आईटी सेक्टर की कंपनी है और अमेरिका की कंपनी है, इतना ही आवश्यक है, इसके संस्थापक उतने आवश्यक नहीं है। अगली कंपनी है निंटेंडो। निंटेंडो वीडियो गेम बनाने वाली कंपनी है, कहाँ की? जापान की। वीडियो गेम की कंपनी है निंटेंडो, जापान की कंपनी है। पेप्सिको, पेप्सिको अगली कंपनी है, भोजन, नाश्ता, पेयजल ये सब बनाती है पेप्सिको कंपनी। पेप्सिको का ही एक प्रोडक्ट है पेप्सी, जो आप पीते हैं, उसका फुल फॉर्म होता है pay every penny to save Israel. Pepsi ये कहाँ की कंपनी है? अमेरिका की कंपनी है पेप्सिको। पेप्सिको का एक प्रोडक्ट है पेप्सी, ध्यान दीजिएगा। The Coca Cola company, Coca Cola company कहाँ की है? अमेरिका की है। इसका हेडक्वार्टर जॉर्जिया में है। जॉर्जिया उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इस कोका कोला कंपनी का एक कॉफी आता है, इस कॉफी का नाम है जॉर्जिया। तो जॉर्जिया नाम कॉफी का क्यों इन्होंने रखा? क्योंकि कोका कोला कंपनी का मुख्यालय अर्थात हेडक्वार्टर यूएसए के जॉर्जिया नामक स्थान पर है। अब कुछ सबसे महत्वपूर्ण कंपनियों के बारे में आपको बतलाने जा रहा हूं जो आप रेगुलर यूज करते हैं, लेकिन उनके संस्थापक का नाम आप नहीं जानते हैं, अर्थात फाउंडर का नाम आप नहीं जानते हैं। हो सकता है आप में से कुछ लोगों को पता भी हो, लेकिन ध्यान रखिएगा ये एग्जाम में बार बार पूछता है। याहू वेब सर्विस की कंपनी है याहू। याहू के बारे में आप जानते होंगे, ज़्यादा मैं नहीं बतलाऊंगा। इसके फाउंडर हैं जेरी यांग और डेविड फिलो, अमेरिका की कंपनी है। जेरी यांग और David Filo, very very important, बहुत ही महत्वपूर्ण है यह एग्जाम के दृष्टिकोण से। अगली कंपनी है दोस्तों इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम आप यूज करते होंगे, सोशल नेटवर्किंग साइट है इंस्टाग्राम, सोशल नेटवर्किंग से रिलेटेड है। केविन सिस्ट्रॉम इसके फाउंडर हैं, केविन सिस्ट्रॉम और माइक क्राइगर।
इंस्टाग्राम ने अब फेसबुक मतलब इंस्टाग्राम को अब फेसबुक ने खरीद लिया है। इंस्टाग्राम को अब फेसबुक ने खरीद लिया है। फेसबुक के संस्थापक कौन है, अभी मैं आगे आप लोग को बतलाऊंगा फेसबुक के संस्थापक कौन है। इंस्टाग्राम के संस्थापक मत भूलिएगा, केविन सिस्ट्रॉम और माइक क्राइगर। अगला है व्हाट्सअप। आप डेली यूज करते होंगे WhatsApp, messaging and calling mobile app है, इसके बारे में आप जानते होंगे। जॉन कॉम और ब्रायन एक्टन इसके संस्थापक हैं। यूएसए की कंपनी है। व्हाट्सअप ने भी फेस व्हाट्सअप को भी फेसबुक ने खरीद लिया है, यानी व्हाट्सअप और इंस्टाग्राम दोनों को फेसबुक ने फिलहाल खरीद लिया है। अगली कंपनी है दोस्तों Twitter. Twitter social networking site है। इसकी स्थापना चार लोगों ने मिलकर की थी, एक दो तीन चार। अमेरिका की कंपनी है दोस्तों ट्विटर, लेकिन इसमें से जैक डोर्सी सबसे इंपॉर्टेंट है। जैक डोर्सी आप मत भूलिएगा, जैक डोर्सी एग्जाम में पूछता है ट्विटर की स्थापना किसने की थी, ऑप्शन में जैक डोर्सी ही रहता है। तो जैक डोर्सी ने स्थापना की थी ट्विटर की। अब एक कंपनी है मीडियम। मीडियम की स्थापना किसने की थी? इवान विलियम्स ने। यह भी अमेरिका की कंपनी है। ज़्यादातर सोशल नेटवर्किंग साइट वाली जितनी भी कंपनियां हैं वो सब दोस्तों अमेरिका की ही कंपनी है। तो मीडियम की, की स्थापना किसने की थी, अर्थात जि, जिस कंपनी की स्थापना जिसने की उसी को हम संस्थापक बोलते हैं। तो मैं अगर कहूं कि मीडियम की स्थापना किसने की थी या मीडियम के संस्थापक कौन है, दोनों बातें एक हैं, इवान विलियम्स। अब अगर आप ध्यान से देखिए, इवान विलियम्स वही व्यक्ति हैं जिन्होंने ट्विटर की स्थापना जैक डोर्सी के साथ की थी। यानी इवान विलियम्स ने ट्विटर के भी सह, सह संस्थापक थे और इन्होंने अपनी एक अलग से कंपनी बनाई जिसका नाम है मीडियम। बढ़ते हैं अगली कंपनी पे। अगली कंपनी है दोस्तों टम्बलर। टम्बलर की स्थापना किसने की थी, अर्थात इसके संस्थापक कौन थे? डेविड कार्प। यह भी अमेरिका की कंपनी है, सोशल नेटवर्किंग कंपनी है टम्बलर। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लग रहा है जरूर बताएं। इसके बारे में जितनी इंफॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूं उतनी ही एग्जाम में रिक्वायर्ड है, उतनी ही एग्जाम में आपसे पूछी जाती है। अगली कंपनी है दोस्तों कोरा। कोरा कैसी कंपनी है? क्वेश्चन आंसर वेबसाइट है ये, यानी सवाल जवाब की वेबसाइट है। इस पर आप कोई प्रश्न करेंगे तो वेबसाइट आंसर नहीं देगी, कोई दूसरा व्यक्ति आपका आंसर दे सकता है। इसकी स्थापना दो लोगों ने मिलकर की थी, चार्ली चीवर, अमेरिका की कंपनी है ये। कोरा को और ये जिन दो लोगों ने इसकी स्थापना की थी ये फेसबुक के कर्मचारी थे, अर्थात फेसबुक के दो कर्मचारियों ने कोरा कंपनी की स्थापना की। नाम है Adam D Angelo, Adam Angelo और Charlie Cheever, A A C C. Facebook के दो कर्मचारी थे, कोरा कंपनी। बढ़ते हैं अगली कंपनी की तरफ। अगली कंपनी है पिंटेरेस्ट। पिंटेरेस्ट सोशल मीडिया है ये पिंटेरेस्ट।
पिंटेरेस्ट की स्थापना किसने की थी? पिंटेरेस्ट की स्थापना तीन लोगों ने मिलकर की थी। स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है, अमेरिका की कंपनी है पिंटेरेस्ट, अमेरिका की। जिन तीन लोगों ने की थी, एक का नाम है बेन सिल्बरमैन, बेन सिल्बरमैन, दूसरे हैं इवान शार्प, दूसरे हैं इवान शार्प, तीसरे हैं पाल साइसर्रा, पाल साइसर्रा, पाल साइसर्रा अमेरिका की कंपनी है। Snapchat, Snapchat multimedia messaging app है। इसकी स्थापना तीन लोगों ने मिलकर की थी, अमेरिका की कंपनी है, लेकिन तीन में से केवल एक ही एग्जाम में आपसे पूछेगा, उनका नाम है इवान स्पीगल, इवान स्पीगल। बाकी बॉबी मर्फी, रेगी ब्राउन ये एग्जाम में आपसे नहीं पूछेगा क्योंकि सबसे फेमस है इवान स्पीगल। अगली कंपनी है दोस्तों लिंक्ड इन। लिंक्ड इन ये कैसी कंपनी है? लिंक्ड इन सामाजिक नेटवर्किंग, व्यवसाय और रोजगार से संबंधित कंपनी है। ये सामाजिक नेटवर्किंग और व्यवसाय और रोजगार से संबंधित कंपनी है। कहाँ की है? अमेरिका की है। इसकी स्थापना यानी इसके संस्थापक चार लोग हैं। रीड हॉफमैन, रीड हॉफमैन, दूसरे हैं कॉन्स्टेंटिन गुएरके, तीसरे हैं एलन ब्लू और चौथे हैं जीन ल्यूक वैलेट और पांचवें हैं एरिक ली। पांच लोगों ने की थी, सॉरी एरिक ली ने, एरिक ली भी इसमें शामिल थे। तो पांच लोगों ने मिलकर इसकी स्थापना की थी। कंपनी का नाम है लिंक्ड इन। अगली कंपनी है टेलीग्राम। टेलीग्राम आप में से लगभग सभी लोग यूज करते होंगे। क्लाउड आधारित त्वरित संदेश अनुप्रयोग की कंपनी है दोस्तों, अर्थात cloud based instant messaging application है ये। व्हाट्सएप के जैसा ही है टेलीग्राम। रूस के दो भाइयों ने इस कंपनी को शुरू किया था। उन दोनों भाइयों को बोलते हैं डुरोव बंधु, डुरोव बंधु। एक का नाम था निकोलाई डुरोव, दूसरे का नाम था पावेल डुरे, डुरोव। तो देखिए टेलीग्राम रसिया की कंपनी है। अभी तक, अभी तक ज़्यादातर कंपनियां आप जितनी भी देख रहे थे सब कहाँ की थी? अमेरिका की थी। एक दो दक्षिण कोरिया की भी आपने देखा, एक दो जापान की भी देखा, लेकिन ज़्यादातर कंपनियां जो 28 कंपनी के बारे में अब तक आपको बतला चुका हूं, ज़्यादातर कंपनियां अमेरिका की थी। टेलीग्राम रूस की कंपनी है, ध्यान दीजिएगा। अगली कंपनी है दोस्तों रेडिट। रेडिट कहाँ की कंपनी है? अमेरिका की कंपनी है। इसकी स्थापना तीन लोगों ने मिलकर की थी, स्टीव हॉफमैन, आरोन स्वार्ट्ज Alex Ohanian, Alexis Ohanian, America की कंपनी है रेडिट। अब कुछ कंपनियाँ ऐसी हैं जिनको मिलाकर एक ग्रुप के रूप में हम बोलते हैं। कहने का मतलब यह है कुछ कंपनी को मिलाकर हम फांग बोलते हैं, कुछ कंपनी को मिलाकर हम गाफा बोलते हैं, कुछ कंपनी को मिलाकर हम फार्मज बोलते हैं। तो उनके बारे में हम देखते हैं दोस्तों। ये फांग, फार्मज, गाफा, ये वर्ड कहाँ से आया? स्टॉक मार्केट से आया। तो अगली कंपनी है दोस्तों, इसे हम कंपनी तो नहीं बोलेंगे, FAANG, FAANG company. FAANG company के अंतर्गत कौन कौन आता है? Facebook, Amazon, Apple, Netflix, Alphabet. Alphabet यानी जी से गूगल है, गूगल की पेरेंट कंपनी है अल्फाबेट, यानी गूगल की अभिभावक कंपनी है दोस्तों अल्फाबेट। तीन पांच कंपनियों को मिलाकर हम बोलते हैं FAANG, F double A N G. अगली कंपनी है गाफा। अब जो फांग है उसमें से नेटफ्लिक्स को आप हटा दीजिए तो देखिए Amazon, Amazon, Facebook, Facebook, Apple, Apple, Alphabet, Alphabet, इन चारों को मिला के हम बोलते हैं गाफा। और अगली कंपनी है दोस्तों फार्म, जैसे एफ डबल ए, वहां एन जी था, यहां एम जी, अर्थात नेटफ्लिक्स की जगह पर एक कंपनी आ गई है, उसका नाम है माइक्रोसॉफ्ट। तो जो फांग था वही फांग है, केवल नेटफ्लिक्स के स्थान पर आप माइक्रोसॉफ्ट को रख दीजिए, बाकी सब वही है। इसे बिग फाइव, फाइव यानी दुनिया की पांच बेहतरीन कंपनियां हम बोलते हैं, जैसे अल्फाबेट गूगल की पेरेंट कंपनी है, जी से गूगल है चूंकि गूगल की पेरेंट कंपनी है अल्फाबेट, अमेजॉन, फेसबुक, एप्पल और माइक्रोसॉफ्ट। बढ़ते हैं, अगली कंपनी है गूगल। अब एक एक करके देखते हैं ये फांग में जो जो कंपनियां थीं, जैसे आपने फांग में पांच कंपनियों के बारे में देखा, Amazon, Facebook, Apple, Netflix, Alphabet. अब इन पांचों के फाउंडर के बारे में हम देखेंगे। तो इसमें से पहली कंपनी है गूगल। गूगल के जो फाउंडर हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम के दृष्टिकोण से। उन्नीस सौ अंठानवे में इसकी स्थापना की थी गूगल की सर्गेई ब्रिन और लैरी पेज ने। सर्गेई ब्रिन और लैरी पेज ने। हेडक्वार्टर, इसके हेडक्वार्टर का एक नाम है उसे बोलते हैं गूगल प्लेक्स। इसके हेडक्वार्टर का नाम है उसे बोलते हैं गूगल प्लेक्स। ये कहाँ की कंपनी है? अमेरिका की कंपनी है। लोकेशन क्या है, कहाँ पर है, कैलिफोर्निया में है या नहीं है, यह दोस्तों आपके लिए महत्वपूर्ण नहीं है। एग्जाम के दृष्टिकोण से जानकारी के लिए तो सब कुछ महत्वपूर्ण है। अगली कंपनी है फेसबुक। सोशल नेटवर्किंग सर्विस की, की कंपनी है। इसको चार पांच लोगों ने मिलकर 2004 में शुरू किया था। मार्क जुकरबर्ग सबसे महत्वपूर्ण है। मार्क जुकरबर्ग ने अपने, मार्क जुकरबर्ग कहाँ के विद्यार्थी थे? हार्वर्ड कॉलेज के विद्यार्थी थे। अपने रूममेट्स और अपने साथियों के साथ मिलकर इन्होंने शुरू किया था। कहाँ की कंपनी है? अमेरिका की, फेसबुक।
अगली कंपनी है दोस्तों एप्पल। एप्पल एप्पल के तीन फाउंडर हैं, तीनों महत्वपूर्ण हैं, अर्थात तीन सह संस्थापक हैं, तीनों महत्वपूर्ण हैं। उन्नीस सौ छिहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी, अमेरिका की ये कंपनी है और इसके तीनों फाउंडर का नाम है Steve Jobs, Steve Jobs, Steve Wozniak और रोनाल्ड वायने, यानी रोनाल्ड वेन बोलते हैं, रोनाल्ड वेन. ये ती-, तीन लोगों ने, लोगों ने मिलकर शुरू की थी कंपनी जिसका नाम है एप्पल। अगली कंपनी है दोस्तों अमेजॉन। अमेजॉन, अमेजॉन कहाँ की कंपनी है? अमेरिका की कंपनी है। जेफ बेजोस ने इसकी स्थापना की थी, जेफ बेजोस। अगली कंपनी है दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट इस कंपनी को दो लोगों ने मिलकर शुरू किया था, एक का नाम है पॉल एलन, दूसरे का नाम है बिल गेट्स। पॉल एलन अब इस दुनिया में नहीं है, 1975 में इस कंपनी को शुरू किया था इन दोनों ने मिलकर। माइक्रोसॉफ्ट अमेरिका की कंपनी है ये भी। अगली कंपनी है नेटफ्लिक्स। इसके दोनों फाउंडर बहुत इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि ये कंपनी अब बहुत बड़ी बन चुकी है, खरबों में व्यापार है इसका। अमेरिका की कंपनी है, I repeat America की कंपनी है। दो लोगों ने मिलकर नेटफ्लिक्स को शुरू किया था, रीड हेस्टिंग और मार्क रेडोल्फ। मार्क रेडोल्फ। तो दोस्तों अभी तक जो, जो आपने कंपनियां देखी वो दुनिया की बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां थीं और उनके संस्थापक किस सन में शुरू हुआ, कहाँ हेडक्वार्टर है, ये सब जरूरी नहीं है। बस आपको यही जानना है कंपनी किस देश की है और उसकी स्थापना किसने की थी, यही एग्जाम में आपके आता है। अब भारत की कुछ कंपनियों के बारे में हम देखेंगे। मैं बार-बार ये नहीं बोलूंगा कि ये कंपनी भारत की है, क्योंकि आगे इस वीडियो में जो कुछ भी हम पढ़ेंगे वो सारी कंपनियां भारत की ही हैं। तो भारत की कुछ प्रमुख कंपनियों के बारे में हम देखेंगे। पहली कंपनी है टाटा ग्रुप। भारत की पहली कंपनी वैसे टाटा ग्रुप नहीं है, लेकिन टाटा ग्रुप इस वीडियो में भारत की पहली कंपनी है। जमशेद जी टाटा ने इस कंपनी की स्थापना की थी, यानी इसके संस्थापक हैं जमशेद जी टाटा। इन्हीं के नाम पर एक शहर का नाम पड़ा भारत के, उस झारखंड का वो शहर है जमशेदपुर सिटी। जमशेदपुर सिटी इन्हीं के नाम पर है। इंफोसिस अगली कंपनी है। इंफोसिस सूचना प्रौद्योगिकी परामर्श की कंपनी है। चार पाँच छह लोगों ने मिलकर इंफोसिस को शुरू किया था। दो लोग ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, एन आर नारायण मूर्ति और नंदन नीलेकणी। नंदन नीलेकनी इसके संस्थापक हैं एन आर नारायण मूर्ति, नंदन नीलेकनी। अगली कंपनी है दोस्तों विप्रो, सूचना प्रौद्योगिकी परामर्श की कंपनी है ये। विप्रो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और कंसल्टिंग की कंपनी है विप्रो। मोहम्मद हसम प्रेम जी ने शुरू की थी कंपनी विप्रो। इनके बेटे का नाम है अजीज प्रेम जी और इनके पोते का नाम है रिसाद प्रेम जी। विप्रो भारत की सबसे बड़ी IT कंपनी में से एक है। अजीज प्रेम जी भी फेमस हैं, रिसाद प्रेम जी भी काफ़ी फेमस हैं। अगली कंपनी है भारत की दोस्तों रिलायंस। रिलायंस को शुरू किया था धीरू भाई अंबानी ने, अर्थात इसके संस्थापक का नाम है धीरू भाई अंबानी। एचसीएल इंटरप्राइजेज की स्थापना की थी। आईटी कंपनी है यह भी, विप्रो की तरह यह भी भारत की सबसे बड़ी आईटी कंपनी में से एक है। दो लोगों ने मिलकर इसे शुरू किया था, शिव नादार या शिव नादर बोलते हैं, अर्जुन मल्होत्रा, अर्जुन मल्होत्रा और शिव नादर। अगली भारतीय कंपनी है दोस्तों एसर, शशि रुइया और रवि रुइया, दो लोगों ने मिलकर इसे शुरू किया था, शशि रुइया और रवि रुइया। अगली भारतीय कंपनी है दोस्तों जेनपैक्ट, पेशेवर सेवा फर्म की कंपनी है, प्रमोद भसीन ने इसकी स्थापना की थी। प्रमोद भसीन, आई रिपीट प्रमोद भसीन। अगली कंपनी है एशियन पेंट्स, चंपकलाल चोकसी ने कुछ लोगों के साथ मिलकर कंपनी शुरू की थी जिसका नाम है Asian Paints. Champaklal Choksey Asian Paints के संस्थापक थे, यही महत्वपूर्ण है, यही एग्जाम में आता है। अगली कंपनी है दोस्तों डाबर, एस के बर्मन, डाबर के संस्थापक का नाम है यानी फाउंडर का नाम है एस के बर्मन। अगली भारतीय कंपनी है Lupin pharma, Lupin pharma pharma pharmaceutical की कंपनी है, इसको शुरू किया था देशबंधु गुप्ता ने। यह भी भारतीय कंपनी है। मैंने शुरू में ही बताया आपसे, इधर जो भी कंपनियां चल रही हैं वो सब भारतीय कंपनियां हैं। कॉफी डे इंटरप्राइजेज अगली कंपनी है। वीजी सिद्धार्थ, जिन्होंने अभी हाल ही में पानी में कूदकर आत्महत्या कर ली, इसके संस्थापक हैं। इसका कैफे कॉफी डे भी आता है, यानी बीजी सिद्धार्थ भा-, ने भारत की एक बड़े लेवल पर जो पहली कॉफी की कैफे थी, यानी बड़े लेवल पर भारत की पहली कॉफी की कैफे शुरू की थी बीजी सिद्धार्थ ने, और उस कॉफी की कैफे का नाम था कॉफी कैफे डे। अगली कंपनी है दोस्तों अपोलो हॉस्पिटल। अपोलो हॉस्पिटल को शुरू किया था प्रताप सी रेड्डी ने। प्रताप सी रेड्डी इसके फाउंडर हैं। भारती एयरटेल, भारती एयरटेल को शुरू किया था सुनील भारती मित्तल ने, दूरसंचार की, दूरसंचार की कंपनी है। इनके बेटे का नाम है कवीन भारती मित्तल। कवीन भारती मित्तल इनके बेटे हैं। इनके बेटे क्यों महत्वपूर्ण हैं? क्योंकि हाइक मैसेंजर को शुरू किया था, यानी हाइक मैसेंजर को बनाया था कवीन भारती मित्तल ने। फिलहाल भारती एयरटेल के बारे में जानिए, सुनील भारती मित्तल, हाइक मैसेंजर अभी आगे आएगा। फ्यूचर ग्रुप एक कंपनी है, फ्यूचर ग्रुप किशोर बियानी, किशोर बियानी ने शुरू किया था फ्यूचर ग्रुप, इसे रिलायंस ने खरीद लिया है। फ्यूचर ग्रुप को फिलहाल रिलायंस ने खरीद लिया है। किशोर बियानी के बारे में एक खास बात जान लीजिए, किशोर बियानी को father of modern retail in India बोलते हैं, यानी भारत में खुदरा व्यापार का जनक, भारत में खुदरा व्यापार का जनक किशोर बियानी। अगली कंपनी है सिप्ला, ख्वाजा अब्दुल हमीद ने शुरू की थी ये कंपनी सिप्ला।
भारत की सबसे पुरानी, इंडियाज ओल्डेस्ट फार्मास्यूटिकल कंपनी है, यानी दवा की कंपनी है। भारत की सबसे पुरानी दवा की कंपनी है सिप्ला। सन फार्मा, अगली कंपनी है Sun Pharma, Dilip Sanghvi, very very important, Dilip Sanghi, Sanghvi. Sun, Sun Pharma company के संस्थापक कौन थे? दिलीप सांघवी। अगली कंपनी है अशोक लीलैंड, ये कंपनी ट्रिक, ट्रक बनाती है, अशोक लीलैंड ऑटोमोबाइल की कंपनी है। रघुनंदन सरन इसके संस्थापक हैं, रघुनंदन सरन। अगली कंपनी है बायोकॉन, बायोकॉन फार्मास्यूटिकल की कंपनी है। किरण मजूमदार शॉ, किरण मजूमदार शॉ ने इसकी स्थापना की थी। ये सारी भारतीय कंपनियां हैं दोस्तों जो मैं आपको बतला रहा हूं। बजाज ऑटो दो पहिया तीन पहिया वाहन बनाती है, जमनालाल बजाज ने इसकी स्थापना की थी, बजाज ऑटो। अगली भारतीय कंपनी है निरमा, करसन भाई पटेल। निर्जा, निरमा का डिटर्जेंट आता है, आपने देखा भी होगा, यूज भी किया होगा, सुना भी होगा। करसन भाई पटेल ने इसकी स्थापना की थी। अगली कंपनी है ओला, राइड शेयरिंग कंपनी है। भाविश अग्रवाल और अंकित भाटी, भाविश अग्रवाल और अंकित भाटी ने शुरू की थी कंपनी ओला। ओला के कैब आते हैं। ओयो रूम्स, ओयो रूम्स को हम ओयो होटल्स और ओयो होम्स भी बोलते हैं। रितेश अग्रवाल ने शुरू की थी इस कंपनी को, ओयो रूम्स। फ्लिपकार्ट, ध्यान दीजिएगा, फ्लिपकार्ट भारत की कंपनी है, अमेजॉन अमेरिका की कंपनी है। अमेजॉन को शुरू किया था जेफ बेजोस ने और फ्लिपकार्ट को दो भाइयों ने शुरू किया था, सचिन और बिन्नी बंसल ने, सचिन बंसल और बिन्नी बंसल। अगली भारतीय कंपनी है पेटीएम, ई कॉमर्स पेमेंट और फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी की कंपनी है पेटीएम। विजय शेखर शर्मा इसके संस्थापक थे, पेटीएम के संस्थापक थे विजय शेखर शर्मा। अगली कंपनी है फोनपे, समीर निगम, राहुल चारी, बुर्जिन इंजीनियर ने मिलकर शुरू की थी, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है समीर निगम, यानी फोनपे के संस्थापक कौन है तो समीर, समीर निगम। क्यों समीर निगम महत्वपूर्ण है? क्योंकि वर्तमान में इसके सीईओ यही है, समीर निगम। अगली कंपनी है स्विगी। स्विगी पे आप खाने पीने की वस्तुओं को आदेश करके मंगा सकते हैं। तीन लोगों ने मिलकर इस कंपनी को शुरू किया था, नंदन रेड्डी, नंदन रेड्डी, श्रीहर्षा मैजटी और राहुल जैमिनी। स्विगी। अगली कंपनी है जोमैटो, स्विगी टाइप की ही कंपनी है जोमैटो। दीपिंदर गोयल और पंकज चड्ढा इसके संस्थापक का नाम है। दीपिंदर गोयल और पंकज चड्ढा ने कंपनी शुरू की थी जिसका नाम है जोमैटो। अगली कंपनी है दोस्तों जेरोधा, वित्तीय सेवा की कंपनी है। कामत बंधुओं ने इसे शुरू किया था, नितिन कामत और निखिल कामत। एक का नाम था नितिन और दूसरे का नाम था निखिल। अगली कंपनी है D dream eleven, fantasy sports है। फैंटेसी का मतलब क्या होता है जानते हैं आप? फैंटेसी का मतलब होता है काल्पनिक, यानी काल्पनिक खेल की कंपनी है ये ड्रीम इलेवन।
हर्ष जैन और भावित सेठ ने शुरू की थी ड्रीम इलेवन, हर्ष जैन और भावित सेठ। हाइक मैसेंजर कवीन भारती मित्तल। कवीन भारती मित्तल कौन है? भारती एयरटेल को शुरू करने वाले सुनील भारती मित्तल के बेटे हैं कवीन भारती मित्तल। हाइक मैसेंजर के संस्थापक हैं कवीन भारती मित्तल। इनमोबी अगली कंपनी है दोस्तों, इनमोबी नवीन तिवारी, मोहित सक्सेना, अमित गुप्ता, अभय, इन चार लोगों ने मिलकर शुरू किया था इनमोबी। नवीन तिवारी सबसे महत्वपूर्ण है, नवीन तिवारी। अब नवीन तिवारी ने एक और कंपनी शुरू की थी जिसका नाम है ग्लांस। ग्लांस, नवीन तिवारी इसके भी संस्थापक हैं। स्नैपडील ई कॉमर्स की कंपनी है स्नैपडील, कुणाल बहल और रोहित बंसल, कुणाल बहल और रोहित बंसल इसके संस्थापक हैं। नायका सौंदर्य प्रसाधन की कंपनी है नायका, फाल्गुनी नायर यानी फैशन की कंपनी है, इसके संस्थापक हैं फाल्गुनी नायर। रेजपार्य, रेजपे, रेजोप्रे कंपनी है, हर्षिल माथुर इसके संस्थापक हैं, हर्षिल माथुर और शशांक कुमार, शशांक कुमार। अगली कंपनी है दोस्तों पाइन लैब्स। पाइन लैब्स व्यापारिक मंच की कंपनी है पाइन लैब्स। लोकवीर कपूर ने शुरू किया था पाइन लैब्स को, लोकवीर कपूर। मोबीक्विक डिजिटल वॉलेट और ऑनलाइन भुगतान की कंपनी है मोबीक्विक। विपिन प्रीत सिंह, विपिन प्रीत सिंह और उपासना टाकू ने शुरू की थी इस कंपनी को। अगली कंपनी है, ये सारी भारतीय कंपनियां हैं, भारतीय कंपनी है H D F C bank, क्योंकि देखिए आपके एग्जाम में ये भी पूछता है कि ये कंपनी किस देश की है, तो अगर आप भारत की जान रहे हैं तो आपको डिस्क्रिमिनेट करने में फायदा मिलेगा। अगर आप विदेशी जान रहे हैं, जानने का प्रयास पहले भारत का आप जान लीजिए और विदेश का मैंने इसी वीडियो में शुरू में आपको बतला दिया। अगली कंपनी है H D F C bank. H D F C bank Hasmukh Bhai Parekh ने शुरू किया था H D F C bank, Hasmukh Bhai Parekh. अगली कंपनी है लार्सेन और टुब्रो। डेनमार्क के दो इंजीनियर थे जो भारत में शरण लेकर रह रहे थे। डेनमार्क के दो इंजीनियर थे, एक का नाम था लार्सेन हे, हेनिंग होलकर लार्सेन और दूसरे का नाम था सोरेन क्रिश्चियन टुब्रो। यानी एक के नाम में लार्सेन था, दूसरे के नाम में टुब्रो था। दोनों ने मिलकर इस कंपनी को शुरू किया, नाम रखा कंपनी का लार्सेन एंड टुब्रो।
अगली कंपनी है दोस्तों Hero MotoCorp. Hero MotoCorp automaker company है। बृजमोहन लाल मुंजाल, बृजमोहन लाल मुंजाल इसके संस्थापक थे, बृजमोहन लाल मुंजाल। अगली कंपनी है वेदांता, खनन की कंपनी है, ये माइनिंग करती है। इसके संस्थापक का नाम है अनिल अग्रवाल, अनिल अग्रवाल। अगली कंपनी है दोस्तों टीवीएस मोटर कंपनी है। टीवीएस 1911 में ही इसकी स्थापना हो गई थी। सुंदरम अय्यर, सुंदरम अय्यर ने इसकी स्थापना की थी टीवीएस मोटर, मोटर कंपनी 1911 में ही, जब भारत आजाद भी नहीं हुआ था। अगली कंपनी है दोस्तों कैनरा बैंक, अम्बेम्बल सुब्बाराव पै, अम्बेम्बल सुब्बाराव पै इसके संस्थापक थे, Canara bank. Bank of Baroda, Baroda के एक महाराजा थे जिनका नाम था सयाजी राव गायकवाड़ तृतीय, सयाजी राव गायकवाड़ तृतीय बड़ौदा के महाराजा थे। बैंक ऑफ बड़ौदा उन्होंने शुरू किया। तो दोस्तों इस वीडियो में आपने देखा दुनिया की प्रमुख कंपनियां और उनके संस्थापक के बारे में आपने सीखा, और भारत की कौन-कौन सी कंपनियां हैं और उनके संस्थापक के बारे में आपने सीखा। अगर वीडियो आपको पसंद आया होगा, वीडियो आप लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटी बजा लीजिएगा ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। Thanks for watching.